कुछ दिनों बाद गर्मी की छुट्टियां शुरू होने वाली है। ऐसे में लोग एक शहर से दूसरे शहर में सफ़र करेंगे। कोई अपनी छुट्टियां मनाने किसी हिल स्टेशन पर जाएगा तो वहीं दिल्ली जैसे बड़े शहरों में रहने वाले लोग अपने गांव की ओर लौटेंगे। इस दौरान ट्रेनों पर भारी भीड़ देखने को मिलने वाली है। वहीं रेगुलर ट्रेनों में अभी से ही वेटिंग चल रही है। भीड़ और कंफर्म टिकट की मारामारी से यात्रियों को बचाने के लिए रेलवे की तरफ से कई समर स्पेशल ट्रेनों की घोषणा अब तक हो चुकी है। इसी क्रम में राजधानी पटना से आनंद विहार टर्मिनल के लिए एक जोड़ी समर स्पेशल ट्रेन चलाई जाएगी। ये स्पेशल ट्रेन बिहार की राजधानी पटना से देश की राजधानी दिल्ली के आनंद विहार टर्मिनल के बीच इकहत्तर ट्रिप लगाएगी। आपको बता दें कि इस ट्रेन पर बुकिंग जारी है। तो गाड़ी संख्या जीरो तेईस इक्यावन Patna Anand Vihar terminal summer special train Patna junction से प्रतिदिन संध्या 16 बजे खुलकर विभिन्न स्टेशनों पर रुकते हुए अगले दिन सुबह 6 बजे आनंद विहार टर्मिनल पहुंचेगी। पटना से यह ट्रेन 15 से 20 अप्रैल और 27 अप्रैल से 30 जून 2024 तक परिचालित की जाएगी। यह ट्रेन पटना जंक्शन से 16 बजे खुलकर सोलह बजकर तेरह मिनट पर दानापुर, सोलह बजकर तैंतालीस मिनट पर आरा, सत्रह बजकर पच्चीस मिनट पर बक्सर, उन्नीस बजकर दस मिनट पर डडीयू, इक्कीस बजकर पाँच मिनट पर प्रयागराज जंक्शन, तेईस बजकर पंद्रह मिनट पर गोविंदपुरी रुकते हुए छः बजे आनंद विहार टर्मिनल पहुंचेगी। गाड़ी संख्या जीरो तेईस बावन Anand Vihar terminal Patna summer special train Anand Vihar से प्रतिदिन सुबह आठ बजे खुलकर तेरह बजकर पच्चीस मिनट पर गोविंदपुरी, पंद्रह बजकर पैंतीस मिनट पर प्रयागराज जंक्शन, अठारह बजकर दस मिनट पर डडीयू, उन्नीस बजकर तैंतालीस मिनट पर बक्सर, बीस बजकर बत्तीस मिनट पर आरा, इक्कीस बजकर दस मिनट पर दानापुर रुकते हुए पटना जंक्शन उसी दिन रात्रि में इक्कीस बजकर पचपन मिनट पर पहुंच जाएगी। आनंद विहार से यह ट्रेन 16 से लेकर 21 अप्रैल एवं 28 से लेकर 1 जुलाई 2024 तक परिचालित की जाएगी। आपको बता दें कि इस ट्रेन में जनरल कोच के तीन, शयनयान के पाँच, तृतीय श्रेणी एसी के तीन, एसी इकोनॉमी के तीन, द्वितीय श्रेणी एसी के दो, प्रथम श्रेणी एसी के एक, दिव्यांग के एक और जनरेटर के एक कोच लगाए जाएंगे। पटना से local18 के लिए सच्चिदानंद की ये रिपोर्ट। तो गाड़ी।